तो आज हम लोग देखेंगे कि अगापे जो मशीन है CBC की, उसमें CBC test कैसे रन करते हैं, उसका प्रोसीजर समझेंगे। तो सबसे पहले मेन्यू में जाकर पेशेंट आईडी डाल देंगे, जो भी पेशेंट आईडी होगा। उसके बाद पेशेंट नेम, पेशेंट नेम में जो सिलेक्ट करना है सिलेक्ट करके उसके बाद जो भी पेशेंट का नाम है उसको टाइप कर लीजिए। पेशेंट का नाम टाइप कर लेने के बाद आपको यहाँ जेंडर का ऑप्शन दिख रहा है, आप जेंडर सिलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, उसके बाद आप एज सिलेक्ट करना है तो कर सकते हैं, वरना आप इंटर का जो की दिख रहा है यहाँ पे उसको प्रेस कर दीजिए। उसके बाद ओके को भी प्रेस कर दीजिए। मशीन हम लोग की रेडी हो चुकी है। और जब हम लोग CBC का जो सैंपल लेते हैं उसको कम से कम फाइव मिनट्स के लिए रोटर पे अच्छे से मिक्स होने देना है। बहुत अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद जब हम लोग सैंपल भी रन करना चाहते हैं तो हम लोग को जेंटली अच्छे से मिक्स कर लेना है अपने हाथों से। और उसके बाद जो प्रोब दिख रहा है हम लोग का मशीन में यहाँ पे, उसमें उसको सैंपल को लगा के उसके बटन को प्रेस कर देंगे। प्रेस करने के बाद ये जितना सैंपल रिक्वायरमेंट होता है उतना वो ले लेगा और आपको वहाँ से सैंपल हटा लेना है। उसके बाद ये पूरी प्रक्रिया आपको डेढ़ से दो मिनट की होती है। टोटल सीक्वेंस जो होते हैं काउंटिंग के, वो काउंटिंग कर लेने के बाद जो रिज़ल्ट होता है वो डिस्प्ले पे शो हो जाता शो कर देता है और ये टोटली रिपोर्ट जो होता है ग्राफ के साथ शो कर देता है। तो हम लोग देखते हैं कि क्या क्या रिपोर्ट है, वो आपको मैं बता देता हूँ। जैसे कि हम लोग का रिपोर्ट यहाँ आ गया है, तो सबसे पहले जो है वो WBC है, उसके बाद उसका डिफरेंशियल है, उसके बाद RBC है, Haemoglobin है, H C T M C B वगैरह है यहाँ पे, और यहाँ ऊपर PLT है। तो ये पूरा जो रिपोर्ट है ग्राफ के साथ आपको यहाँ मिल गया है, आप इसको देखकर रिपोर्ट फिल कर सकते हैं।